अगर यह पैरलल है तो एक बात बताईए यह कौन सी लाइन मानी जाएगी ट्रांसवर्सल क्योंकि यह इस पैरलल को भी छूती है और यह इस पैरलल को भी छूती है तो यह क्या हो गया ट्रांसवर्सल Similarly, if A.S. and B.T. are पैरलल लाइन Therefore, this line S.T. is also a ट्रांसवर्सल क्योंकि यह ट्रांसवर्सल इसको भी छूता है One को भी छूता है समझाए दो ट्रांसवर्सल दिख गए ठीक, आगे देखिए Angle 4 और Angle 5 बराबर है Question वाले ने बोला है Angle 4, Angle 5 बराबर है तो यह जो triangle है, कौन सा triangle हो गया एक triangle के दो angle बराबर हो गया कौन सा triangle एक triangle के दो साइड बराबर दोनों opposite angle बराबर Isocellus triangle, very good So this triangle B, S, T is Isocellus, ठीक बर अगली चीज़ S, B is an angle bisector of A, S, T Who is angle A, S, T A, S, T This complete angle is angle A, S, T दिख रहा है, यहां से लेकर के यहां तक और यह जो S, B खीचा है यह क्या है bisector, इस angle का bisector angle का bisector मतलब इसने इस angle को दो बराबर बराबर angle में बांट दिया होगा तो 2 और 3 कैसे angle हो गए बराबर बराबर equal हो गए आपस में न, क्योंकि bisector है S, B, समझा आया पहले यह total angle रहा होगा कुछ जैसे ही bisector खीचा, यह दोनों angle क्या हो गए बराबर बराबर तो 2 और 3 भी बराबर हो गया समझा रहा है हमको पता करनी ही कि angle 1 की value कितनी होगी इस angle 1 की value कितनी होगी ठीक है? हसी है नहीं कभी-कभी जमान फिसल जाती है इसको समझे यह अपने आप में एक बड़ा important question है बड़ा unique question है अच्छा, इसमें जो 1, 2, 3 लिखा है यह question वाले ने खुद mark किया है बुक वाले ने खुद mark किया है तो हम उसको change नहीं कर रहे हैं हम भी उसी format में बनाएंगे क्यों ऐसा करते हैं? इसलिए करते हैं क्योंकि जब angle बहुत सारे हो जाते है तो उनका नाम फिर 3-3 अक्षर में लिखना बहुत बड़ा हो जाता है तो हम लोग क्या करते हैं? उसको numbering दे देते हैं यह number का angle यह वाला है, वो वाला figure में दिख रहा है न जैसे angle 1 इसको नाम में अगर लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे? A, S, R यह है angle 1 A, S, R तो इतना लंबा नाम हम नहीं लिखना चाहते हैं उसको simply क्या लिख दिया? angle 1 समझ जाओगे ना इस चीज़ को? अब ना इसको solve करने से पहले जो जो data हम लोग इकठा कर सकते हैं वो data निकाल लेते हैं फिर आगे गाड़ी बढ़ाएंगे समझे कि नहीं समझे? समझ गए ना? सबसे पहली चीज़ देखिए ना? question में जो इन्हों ने बताया है angle 4, angle 5 बराबर है इसको हम equation number 1 माल लेते हैं यह given है, question नहीं बता दिया है देखते चलिएगा 4 किसके बराबर बोल रहा है question? angle 5 के बराबर angle 4 का नाम B, T, S angle 5 का नाम S, B, T नाम लेते बन जाएगा? नाम लेते बन जाएगा? तो बड़ा बड़ा नाम हम नहीं लेना चाहते हैं क्योंकि बहुत बड़ा पड़ेगा इसलिए number से उसको denote करेंगे हो गया यह? तो पहली चीज जो question बोलता है 4 और 5 बराबर है हमने mark कर लिया 4 और 5 बराबर जो जो data मिलता है कठा कर लेते हैं आगे काम आएगा जो काम की चीज होगी यूज करेंगे नहीं होगी छोड़ देंगे ठीक है? चलिए यह हो गया दूसरा चीज और हमने क्या बोला था? यह bisector है A, S, T, angle का यह वाला S, B, bisector है तो angle 2 और 3 भी क्या हो जाएंगे? हो जाएंगे न, bisector है तो तो angle 2 और angle 3 बराबर हो जाएंगे यह भी given में है क्यों? क्योंकि यह लिखा है उसने S, B, bisect angle A, S, T समझ रहे हैं? तो 2 और 3 बराबर हो जाएंगे बोलो बोलो 2 और 3 इक्वल हो गए की नहीं? bisect होने के बाद बराबर बराबर angle हो जाते हैं ठीक बात अगली चीज देखो A, S और B, T parallel है A, S और B, T This is A, S, this is B, T parallel है और यह S, B या यह वाली लाइन ले लो पूरा R, T R, T क्या है? Transversal इस Transversal ने पहले parallel के साथ angle बनाए angle 1 यही Transversal आगे बैठा दूसरे parallel के साथ angle बनाए angle 4 तो angle 1 और angle 4 पहचानो कौन से angle है? दिख रहा है corresponding? किने दिख रहा है? नहीं तो मैं अलग से बना के दिखाऊ हूँ दिख रहा है ना? यह दो parallel line ऐसे एक यह एक यह और यह हो गया Transversal यह angle यह angle कौन से angle कहलाएंगे? corresponding angle तो angle 1 और angle 4 क्या है? corresponding angle समझ आया? since AS है ना? AS parallel to BT and Transversal किसको मान रहे हैं? RT is Transversal line therefore angle 1 और angle 4 यह भी आपस में बराबर equation number 3 ठीक है? यह मिल गया data? जल्दी से बोलो ना? कहें नहीं बोलते हो हो गया? फिर बताईए मुझे एक बात AS और BT क्या है? parallel और BS भी क्या माना जाएगा? Transversal यह Transversal पहले parallel के साथ कितना angle बनाता है? 2 और यही Transversal दूसरे parallel के साथ कितना बनाता है? तो यह दोनों angle भी क्या हो जाएंगे? Alternate interior angle ठीक है न? RT के साथ साथ हम लोग यह वाला भी लिख देते हैं Transversal RT and और एक टो कौन सा है? BS यह दिख रहा है न? समझा रहा है? RT भी Transversal BS भी Transversal BS की वज़ए से कौन से दो angle बराबर हो रहे हैं? ठीक है? चलो यहां तक को होगे हमारा काम यहां तक रुख जाते हैं इससे ज़्यादा data हम लोग नहीं निकाल पा रहे हैं ठीक है? बोलो जल्दी आप देखिए न? अब हम लोग क्या करते हैं? यह RT क्या है? इस straight line पर बनने वाला यह angle कितना होता है? तो एक, दो, तीन यह तीनों angle मिल करके 180 बनाते होंगे तो 1 प्लस 2 प्लस 3 कितना होगा? क्या बोलेंगे इस angle को? क्या बोलेंगे इस angle को? linear pair के लिए दो ठो होंगे angle दो से ज़्यादा होगे तो उसको क्या बोलना है? straight line angle ठीक है? angle made on straight line देखिये तो now RT is a straight line therefore angle 1 प्लस अंगल 2 प्लस अंगल 3 एक्स वस्ती डिगरी होगा? होगा ना? equation number 5 reason में क्या लिखोगे? straight line angles यह समझ आया? 1, 2, 3 तीनों का sum 180 degree बोलते क्या है? straight line angles होगा यह? यह होगा? अगली चीज यह triangle देखिये B, S, T इस triangle के अंदर कितने angle है? यह 3, 4, 5 तो तीनों अंगलों का sum by angle sum property कितना? in triangle B, S, T angle बोलो कौन कौन से है? angle 3 angle 4 plus angle 5 कितना? 180 degree equation number 6 equation देनी के जौरत नहीं है जिसकी जौरत पड़ेगी आगे उसका हम लोग equation मान के बना लेंगे अभी तो बनाए चलो angle sum property हो गया ये? angle sum property बोलो बोलो यहां तक क्लियर हुआ? अब देखो ना अब हम लोग थोड़ा सा equivalence करते हैं बहुत सारा data हो गया बहुत सारा data ही कठा हो गया अब देखिए ये पूरी quantity एक्सवस्थी के बराबर ये पूरी quantity भी एक्सवस्थी के बराबर तो ये भी एक्सवस्थी के बराबर ये भी एक्सवस्थी के बराबर तो ये दोनो आपस में भी बराबर होंगे आईसो सेलस कहां से हो जाएंगे? क्या बोल रहे हो? क्या बोल रहे हो तो कुछ तो बोल रहे हो न ना इधर देखो समझो इसको ये पूरी quantity इसके बराबर 180 के बराबर ये पूरी quantity भी 180 के बराबर तो ये दोनो ये भी 180 है ये भी 180 है तो दोनो बराबर हो गए न दोनो बराबर कौन सी equation से 5 and 6 अरे इधर देखो हो गया छोड़ो न from 5 and 6 equation दोनों बराबर हो जाएंगे कौन सा 1 plus 2 plus 3 1 plus 2 plus 3 किसके बराबर 3 plus 4 plus 5 यह हो गया यहाँ तक होगा बराबर कुछ चीजें कैंसल हुई क्या 3 3 हम लोग कैंसल नहीं करते हैं 3 बचा लेते हैं क्यों बचाते हैं मैं भी आपको बताता हूँ और देखिए यहाँ से अभी यूज करते हैं न डेटा पलटना 1,2,3 1 हमको निकाल नहीं है 1 बचा लेते हैं ठीक बात अंगल 2 किसके बराबर है अंगल 3 के बराबर तो 2 को भी हम क्या लिख सकते हैं यह देखिए 2 किसके बराबर है तो अंगल 2 को हमने क्या लिख लिया ध्यान से देखिए क्यों लिख रहे हैं अंगल 3 यह तो है ही अंगल 3 ये तो है ही एंगल थरी ठीक है एंगल फॉर देखो बहला एंगल फॉर किसके बराबर है फाइब है न तो हम क्या करते है फॉर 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 किसके बराबर वन के बराबर और फाइब भी किसके बराबर तो हमने 5 को क्या लिख लिया देखना ना इस 5 को क्या लिख दिया 4, इस 4 को 4 रहने दो आप जहां से देखिए this is angle 1 angle 1 plus कितने angle 3 हो गए 2 angle 3, इधर भी एक angle 3 है कितने angle 4 हो गए 2 angle 4 यहां तक समझे समझे के नहीं समझे आप देखिए ना angle 4 किसके बराबर 1 के बराबर समझ रहे हो अच्छा, यह जो data यहां हमने लगाया हमने 5 को लिख दिया 4, कौन से equation से 1 से, और किसको पल्टे है 2 को लिख दिया 3, equation number 2 से तो यहां पर 2 को 3 लिखना 5 को 4 लिखना यह कौन से equation से है from 1 and 2 यह reason दे दिये, ठीक है 1 और 2 का use करके उसको पलट दिये, आप देखिए angle 4 किसके बराबर है 1, तो angle 4 को 1 लिख लें, कौन से equation है 3, so from third this is angle 1 this is 2 angle 3, angle 3 धार आजाएगा minus हो जाएगा, और इस angle 4 को हमने क्या लिख लिया 2 angle 1 ठीक है न, यह angle 4 को किसमें change कर लिए, 1 में, कौन से equation से third equation से यह वाला, 4 को 1 लिख लिए समझा रहा है फिर से देखिए a1 उधर भेजो यहाँ 2 angle 3 में 1 angle 3 चला गया, 1 angle 3 2 angle 1 में यह angle 1 उधर जाके minus हो गया तो angle 3 किसके बराबर आया, angle 1 के बराबर समझा रहा है यह देखो, इसको एक equation दो कौन से, कहां तक पहुँचे थे 6 यह 7 वा यह, angle 1 भी किसके बराबर मिल गया angle 3 के बराबर मिल गया, समझा आया बड़ा लंबा चोड़ा हो गया बड़ा लंबा चोड़ा हो गया देखो, अब कैसे निकालेंगे हमको क्या चाहिए, angle 1 की value चाहिए हम लोग क्या जान रहे हैं कि 1 प्लस 2 प्लस 3 कितना होता है 180 degree 3 किसके बराबर बना लिया हमने तो angle 3 को 1 लिख लिए 2 किसके बराबर है 2 किसके बराबर है 3, और 3 अभी अभी क्या बन गया है 1, तो इस 2 को फिर क्या लिखेंगे 3 और 3 को क्या लिख देंगे 1, angle 1, angle 1, angle 1 is equal to x वसी degree, 3 angle 1 is equal to x वसी degree angle 1 is equal to 180 divided by 3 60 degree, angle बना गया 60 degree का, नहीं समझे नहीं समझे थोड़ा सा दिमाग लगाओ now हाँ, कहाँ पड़ थे, ये from equation number 5 angle 1 plus angle 2 plus angle 3 equal to 180 इस angle 3 को क्या लिखना है, angle 1 इस angle 2 को क्या लिखना है, angle 3 again इस angle 3 को क्या लिखना है, angle 1 match करके देखो देखिए ये सब approximation हम लोग क्यों बनाते आ रहे हैं ताकि हम ज़रूरत पढ़ने पर angle को convert कर सके हमको angle 1 पूछाए सिर्फ तो angle 1 कब आएगा, जब सभी angle किसमे change हो जाएंगे, angle 1 में यहाँ पर हमको पता है, 1 plus 2 plus 3 एक्सवसी होता है, लेकिन 2 और 3 हमको नहीं पता कितने कितने हैं तो हम 3 और 2 को किसमें change कर लिए angle 1 में, तो सिरिफ angle 1 1, 1, 1 दिखेगा, add करके 1 की value आजाएगी, समझा रहा है तो हम यह चाहते हैं, यह 3 भी क्या बन जाए, angle 1, यह 2 भी क्या बन जाए, angle 1, तो हमने सब को angle 1 में convert कर लिया, यहाँ पर पहले हमने जो जो data, जो जो approximation हमको मिले, use कर लिये, जो नहीं मिला उसको convert कर लिये, ठीक है अब आप लोग एक बार इसको देख लीजिए जहान नहीं समझ में आया है, उसको पूछ लीजिए ठीक है Question number 4 We have a triangle P, Q, R हमने क्या किया, P, Q वाली line को extend किया, S तक यह question में लिखाया है, ठीक है Q, R वाली line को extend किया, T तक, तो एक angle यहां बन गया, 135, कौन सा? S, P, R यह 135 इस line को extend किया, Q, R वाली line को बढ़ाए T तक, तो एक angle यह बन गया, कौन सा? P, Q, T 110 का, ठीक है तो हमसे क्या पूछा जा रहा है angle P, R, Q बताइए, कहा है P, R, Q, प, R, Q यह वाले angle कितना होगा? बहुत simple question है, यह angle triangle के अंदर है अगर triangle के अंदर के दो angle हमको पता चल जाती है, तुसरा नहीं निकल जाएगा क्योंकि angle sum property क्या बोलती है? कि triangle के अंदर के तीनों एंगलों का sum कितना होता है? 180 degree, तो दो पता चल जाएगा तो तुसरा पता चल जाएगा straight line और यह angle कितना होगा? 180 degree, यह दोनों मिल करके 180 बना रहे होंगे ना? तो यह दोनों angle क्या कहलाएगे? linear pair angle कहलाएगे, तो यह वाला निकल जाएगा कि नहीं? यह triangle के अंदर का है? 180 में से इसको घठा देते हैं बिल्कुल ठीक, इसी तरह से यह भी निकल जाएगा इसी तरह से यह भी निकल जाएगा यह straight line है, यह पूरा angle 180 का, यह अकेला 110 का, तो यह कितने का? 70 degree का, 70 पता चल गया, यह पता चल गया, triangle का तीसरा angle नहीं पता चल सकता चल जाएगा? चले, start करते हैं, जल्दी जल्दी start करते हैं, बनाना QS is a straight line therefore, angle SPR plus angle RPQ is equal to X plus C degree, ठीक लेखा हूँ, RPQ S, P, R, यह angle और इसको क्या लिखेंगे? R, P, Q, यह वाला angle दोनों का sum कितना? 180, answer यहां reason में क्या? linear pair angle, ठीक है? SPR दे रखा है बताइए angle RPQ कितना? 135 minus करिए, कितना आता है? तो angle RPQ कितना आ गया यह वाला? यह कितना मिल गया? 45 similarly, यहां भी निकाल सकते हैं हम लोग? similarly ठीक है? मैं directly लिख रहा हूँ ना? angle PQT प्लस angle PQR is equal to 180 degree reason में वही linear pair angle यह समझा रहा है? बोलो PQT कौन सा है? PQT यह वाला angle PQR यह वाला angle दोनों angle का sum 180 degree PQT दिया हूँ 110 तो PQR कितना आया? बोलिए 70 हो गया यह? 70 degree हम को क्या निकालना है? यह angle तब triangle के अंदर यह निकल गया ना? यह angle यह angle triangle के अंदर है यह sum करके निकाल लेते हैं या आप ऐसे भी निकाल सकते हैं exterior angle का help लेके यह exterior angle किस triangle का है? देखो, यह triangle triangle की side को बढ़ा दिये exterior angle यह किसके बराबर होगा? opposite में यह angle प्लस यह angle तो यह angle प्लस यह angle किसके बराबर? यह दिया है, यह दिया है यह निकालना है, नहीं निकल जाएगा 110 में 45 माइनस कर देंगा आ जाएगा हो आ इसे भी निकाल सकते हैं ट्राइंगल की property से भी निकाल सकते हैं हम लोग ट्राइंगल की property से निकाल लेते हैं इन ट्राइंगल PQR बाई एंगल सम प्रापर्टी ठीक है चलिए एंगल R PQ प्लस एंगल PQR प्लस एंगल PRQ निकालना था न PRQ X was 3D आर पी क्यू पैतालिस पी क्यू आर सतर और दिस पी आर क्यू इस इक्वल टो एक्स वसी पी आर क्यू इस इक्वल टो 180 माइनस पैतालिस प्लस सतर कितना हो गया एक्सो पंद्रा माइनस करिये कितना आया 65 इस इस अवर आंसर पी आर क्यू 65 आएगा ठीक है सही जा रहे है ठीक जा रहे है न दिस इस अवर रिक्वाइड आंसर नोट कर ले है कुशन नमर फाइब हमारे पास एक ट्राइंगल है एक्स वाई जेड कुशन दिख रहा है आपक ठीक we have a triangle x y z and angle x is 62 degree z x y यानी z और y के बीच बनने वाला angle x 62 degree z x y ये angle 62 degree again x और z के बीच बनने वाला angle y कितना है 54 यानी x y z x और z के बीच बनने वाला angle y ये पूरा कितने का है 54 इसका नाम क्या x y z ये पूरा angle 54 का है समझाया now y o and z o are bisector of x y z and x z y y y angle और z angle के bisector कौन है o y और o z तो o y ने इस angle को bisect कर दिया ये पूरा कितने का था 54 का जब ये bisect करेगा तो ये दोनों बराबर बराबर हो जाएंगे कितने कितने के होंगे 54 का आदा आदा 27 27 27 हो रहा आदा ठीक है 27 27 का हो जाएगा समझें न और ये जब bisect करेगा इसको तो ये जितना भी रहा होगा ये भी आदा आदा हो जाएगा बाइशक्टर कर तो यही काम होता है तो हमको ये बताना है कि O Z Y कितने का होगा O Z Y किदार है O Z Y ये चोटा सा एंगल O Z Y ये ये कितना होगा ये बताना है पहला दूसरे चीज Y O Z this is y, o, z यह angle o हमको बताना है कितना होगा तो यह दो angle हमको निकालना है यहां तक समझे सबसे पहली चीज देखिए फटा फट ना यह हमारे पास एक triangle था x, y, z angle x कितना था angle y कितना था angle z कितना होगा निकाल लेंगे, कैसे निकलेगा angle sum property से तीन एंगल का सम एक सबसे दो दी है तीसरा हम निकाल लेंगे, तो पहले तो हम angle z निकाल लेते हैं ठीक है, स्टार्ट करते हैं चलिए, now in triangle x, y, z by angle sum property angle sum property डारेक्ट लिखें, या नहीं नाम ही लिख लेते हैं नहीं कहोगे कि फिर नाम नहीं लिखते हो आप है ना z x y plus x y z plus angle x लिख लिए, angle y लिख लिए angle z लिखना है, तो इसको मैं लिख देता हूं x, z y y कितना होगा इनका sum 180 degree होगा यह तो question नहीं बता दिया है कितना इसको भी question ने बता दिया कितना, यह हमको निकालना है जल्दी से बताओ यह कितना आया, इनको add करो x, z, y कितना आया सही निकाला हो ना, गड़बर नहीं करवाना इन दोनों को add करिये उधर जाएगा तो 180 से minus हो जाएगा, 64 आएगा ठीक है, तो angle z हमारा कितने का आ गया इनको add करिये इसको 180 से minus कर दी उधर ले जाके, इतना आता है 64 जल्दी बताओ 64 आया ना यह हो गया, यहां काम खतम हुआ आप सुनिये यह 54 और यह 64 ठीक है, अब हमसे क्या पूछा है, o z y o z y यह पूरा कितने का आया 64 यह कौन है, bisector तो यह बराबर बराबर नहीं हो गया तो 64 का आधा आधा 32 बतिस, तो o z y कितना हो गया 32 हो गया ना समझे की नहीं यह ऐसे डिवाइड हो गया ना o z y यह वाला अंगल, कितने का 64 का आधा ठीक है now, since हम लिखेंगे o z is by sector of angle x z y therefore o z y कितना हो जाएगा half of angle x z y x z y 64 आया था तो यह o z y कितना हो जाएगा या था 64 तो आधा हो कि यह कितना हो गया समझ रहे है तो o z y कितने का आया 32 degree का यह हमारा यह वाला answer हो गया o z y का समझे नहीं समझे समझ गये similarly देखिए similarly o y bisector है किसका x y z angle का bisector है o y तो यह पूरा angle कितना था 54 o y आएगा तो इस angle को कितना बना देगा o y z यह छोटा angle आदा हो जाएगा 54 का therefore o y z समझ रहे है न o y z कौन से angle है यह अंदर वाला चोटा वाला यह अपने पूरे family member का आदा हो जाएगा parent का this is half of angle x y z और x y z की value कितनी 54 तो आदा होकर कि यह कितना हो गया बोलिया 27 यह हमको पता है अब यह triangle देखो o y z o y z में दो angle पता चल गए एक angle यह z कितने का 32 एक angle यह वाला y छोटा वाला कितने का 27 तो यह नहीं निकल जाएगा तीन एंगल का sum कितना होता है 180 दो दिया किसरे निकल जाएगा angle sum property से in triangle o y z by angle sum property ठीक है angle क्या लिखना है इसको y o z plus angle o y z plus angle o z y नाम लिखना तो आ रहा है ना कौन कौन से खली यह बीच वाला देखो angle o है यह angle y है यह angle z है देख गया ना angle o मुझे निकालना है angle y कितना निकाले हैं हम 27 अभी अभी यह देखो angle z 32 equal to 180 add करके उधर ले जाओ 180 minus दोनों को add करो 7 2 9 59 उधर जाके minus होगा 59 कितना आ गया 121 degree this is angle y o z this is our answer ठीक है समझ आ रहा है बोलो नहीं आ रहा है आप बिना देखे बना लेंगे question number 6 हमारा question है AB parallel to D this is the triangle which we have given this is the figure regarding which triangle this is AB this is D these two lines are parallel so this line is treated as transversal अगर यह transversal है तो यह transversal पहले parallel के साथ उस पार angle बनाती है यही transversal दूसरे parallel के साथ इस पार कितना angle बनाएगी 35 कौन सा angle है यह alternate interior angle very good ठीक है B A C angle हमको दिया गया है B A C 35 similarly C D E भी दिया गया है C D E 53 हमसे क्या पूछा जा रहा है D C E this is D C E यह angle बताना है और यह angle देखो कहा फसता है कहा फसा triangle में triangle में अगर एक angle निकालना है तो बागी दो पता होने चाहिए तो angle sum property लग जाएगी यह angle पता है यह पता चल जाएगा कि नहीं तो यह दोनों पता चल गया यह निकल जाएगा angle sum property से है नए easy समझ रहे हो ठीक है ना देखिए since A B parallel to D E और transversal कौन है A E is transversal इसलिए angle A ना हाँ ठीक है यह लिख लेते हैं A E D किसके बराबर होगा B A C के बराबर यह B A E जो भी लिखना पसंद करें आप this is also 35 degree देखो A E D यही angle है इसी को आप C E D भी लिख सकते हैं याद रखिए समझे ना यह वही line है ना तो चाहे A E D बोलो या C E D बोलो एक ही चीज है 35 reason क्या alternate interior angle याद रखिएगा अब आ जाते हैं triangle के अंदर in triangle C D E by angle sum property तीनों एंगलों का sum 180 degree तो तीनों एंगलों के नाम करण थोड़ा सा करिए एक angle जो हमको निकालना है D C E D C E यही निकालना है ना बोलो ना D C E ही निकालना है ना यह वाला C angle D C E दूसरा इस angle का नाम क्या रखते हैं C D E रिख देते हैं C D E तीसरा अभी अभी हमने निकाला इसको बोल देते हैं C E D इन तीनों का sum 180 degree यह तो हम निकालने जा रहे हैं C D E question ने दिया हुआ है 53 C E D अभी अभी हम निकालें यह A E D इसी को हम क्या लिखेंगे C दोनों बराबर हैं यह दोनों A E D बोलो या C E D बोलो उसी लाइन से तो बन रहे हैं न एंगल C से लो या A से लो एक ही चीज़ है यह कितना निकालें हम 35 निकालो इन दोनों को एड़ करको अधर माइनस करो 5,3,8 5,3,8 5,3,8 कितना आएगा यह 92 आ रहा है पक्का So this is 92 डिग्री यह वाला इंगल आ गया 92 डिग्री This is our answer सही निकाले हो तो ठीक है नोट करें